हेलो गाइज मेरा नाम डॉक्टर दिक्षा है और यह है मंडला आट के बुक मुझे मंडला आट करना बहुत पसंद है तो मुझे पता चला कि अमेजॉन पर भी यह बुक अवेलबल है तो मैंने यह बुक मंगवाई है और मैं आज आपको इसका रेव्यू करूंगे मैं आज आपको बताऊंगे कि इसके अंदर कौन-कौन से डिजाइन है क्योंकि जब मैंने इस बुक को आडर करने से बहुत रिव्यू देखे थे तो मैंने जो रिव्यू देखे थे उसके अंदर उन्होंने से एक दो पेजे इसमें दिखाये थे और उससे मुझे सही में यह है कलरिंग बुक फॉर एडल्स एक मैंने अपने नीज के लिए की थी इस आर्ट के बार में एक्चली मेरे नेफ्यू नहीं मुझे बताय था तो थैंक्स टू अंशु अब मैं आपको इस बुक का बार में बताती हूँ देखे मैंने बुक और की थी अमेजोन से और आइ यह जो है यह मैंने स्केच कलर से किया है यह स्केच कलर मैंने फैबर कैसल के मैंने अमेजोन से मंगवाए थे उससे मैंने यह भरा आए जो मुझे इतना पसंद नहीं आया तू बी वेरी वेरी प्रैंक और एक दूसरा है जो मैंने इन से भरा है वाटर कलर से यह आप देखे इह देखिए, यह मैंने इट बनाया इसमें एक इवन भी है और बहुत सुनदर लगए है और इसके अंदर जो है अब यह देखिए यहाँ पर किस तरह से हो रहा है इतना अच्छा नहीं लग और इतना संदर भी नहीं kinda लेकिन यह water color से जो मैंने भरा है वो बहुत ज्यादा सुन्दर लग रहा है और इसमें even है color उसके बाद यह मेरी भावी ने बनाया है जिनको हम बहुरिया कहते हैं उन्होंने भरा है यह कितना सुन्दर भरा है इनोंने भी इनी water color से ये भरा है और ये दस रुपय के colors है यह आपको किसी भी market में मिल रहे हैं इनके साथ एक brush भी मिलती है और यह जो है यह फैवर कैसल के हैं यह मैंने अमेजोन से मंगवाए हैं और यह 90 रुपीज के मुझे मिले लेकिन मैं यह रिकमंड करूँगे कि आप बेटर रखें आप इन से बरें क्योंकि इन से बहुत जादर सुन्दर कलर आ रहा है और इवन भी आ रहा है अब मैं आपको आगे के मंडला दिखाती हूं यह देखें इस बुक में इस तरह के हैं यह 64 पेज लिखावा था जिसमें 32 मंडला आर्ट हैं इसके अंदर यह आपको इसने सब दिखा रही हूं ताकि जब आप पर्चेस करें तो आपको पता हो कि अंदर क्या-क्या है क्योंकि जो मैंने रिव्यूस देखे थे उसके अंदर शिफ एक-दो मंडला दिखाये गए थे जिससे मुझे प्रॉपर आइडिया नहीं आया था कि कैसे होंग इसकी प्येज की क्वालिटे के बारे में मैं भी आपको बताऊंगी देखे मेरा नीज खेल रहा है महीं पर जिससे आपको एक पता रहेगा कि मुझे यह मंडला लेना है कि नहीं या फिर मतलब एक आपको डिजाइन का आइडिया हो जाएगा कि इसमें इस तरह के डिजाइन्स है यहां से टीर आउट है तो आप इसको बना के यहां से टीर भी कर सकते हैं इसली देखिए इस वन इस वरे ब्यूटिफुल और इसके पेज की क्वालिटी है मैं सच बता हूं तो वह एवरेज क्वालिटी है लेकिन हा मतलब यह ठीक है कि इसमें से कलर जो है आपका निकल नहीं रहा है पीछे आप मैं मेरी माने तो आप इसके पीछे एक आप जो बन जार है मंडला इसके पीछे आप एक न्यूस पेपर रख लें जिससे क्या होगा कि इनकेस आपका कलर लीक करेगा तो वह दूसरी जैसे मालीज आप इसको कर रहे है तो इस पे नहीं जाएगा अगर आप बीच में न्यूस पेपर रख लेंगे तो इधर की तरफ ब्लांक है तो अगर मालीज यह मंडला आपको पसंद आता है तो आप इसको फ्रेम करा सकते हैं क्योंकि इसके पीछे कोई दूसरा मंडला नहीं है ठीक है और यह जो है एक मैं आपको कलर के बारे में और बता दू कि जैसे यह कलर मैंने किया है तो इसमें क्या है कि इसके पीछे देख कुछ भी नीवा है इसमें पेज अच्छा है साफ है तो see करें और इसमें colors के option भी छादा होते हैं और आप मतला इसने सफाही जाज में आपकी काम में उख्याय Coleman इससे कर शक्ते हैं जैसे मैं से इसको कर लिए है तो देखिए यज यह मैं इसको आगे से फ्रेम करवा सकती हूँ जैसा भी मैं चाहँ हूँ तो यह था मेरा मंडला आट बुक का रिव्यू जो मैंने अमेजॉन से पर्चेस किया 149 रुपी से और देखे यह टीयर आउट शीट से तो आप इसमें टीयर कर सकते हैं अगर आपको मेरा काम पसंद आता है तो मुझे लाइक सब्सक्राइब और कमेंट करें और अगर आप चाहते हैं कि मैंने किस तरह से इसमें कलर फिल किये हैं तो प्लीज मुझे कमेंट करें तो मैं आपको अगली बार वो बताऊंगी थैंक यू सो मच